Dear learners, in today's topic I am going to discuss about the Caytonialean theory for the origin of angiosperm. आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Caytonialean theory for the origin of angiosperm कि किस तरह से जो हमारे साइटोनिया है या कुछ लोग इसको किटोनिया भी बोलते हैं, they are responsible for the origin of angiosperm. क्या ओरिजिन ऑफ Angiosperm साइटोनिया से हुआ है या नहीं हुआ है, इस बारे में आज हम इस लेक्चर में स्टडी करेंगे। So let's start with this lecture. जैसा कि जो ये थ्योरी है, Caytonialean theory है, ये एक्चुअल में किसने प्रपोज की थी? ये प्रपोज की गई थी बाय एच एच थॉमस, मतलब कि H Henshaw Thomas in year 1925 and 1936। तो एक्चुअल में ये जो साइंटिस्ट है जिन्होंने ये थ्योरी प्रपोज की है for the origin of angiosperm, इन्होंने जो बेसिस लिया था कंपैरेटिव स्टडी के लिए, वो एक्चुअल में हमारे जो मॉडर्न फ्लावरिंग प्लांट्स हैं उनको कंपेयर किया गया है कुछ सर्टन फॉसिल प्लांट के साथ। और ये फॉसिल प्लांट कौन सा है? साइटोनिया है या कीटोनिया है, और ये मिडल जुरासिक में पाया जाता था। मतलब कि इस लेक्चर में हम ये देखेंगे कि किस तरह से जो हमारे मॉडर्न एंजियोस्पर्मिक प्लांट हैं और जो ये हमारे पास फॉसिल प्लांट है मिडल जुरासिक में मिला है साइटोनिया, ये किस तरह से आपस में मैचिंग शो करते हैं या इनमें कौन-कौन से डिफरेंसेस हैं। तो जैसा कि जो भी हमारे पास ये प्लांट्स होते हैं इनमें मतलब कि साइटोनिया जो होता है उसमें Angiosperm की तरह एंथर्स होते हैं जो कि ग्रुप या फिर सिंगल ब्रांचिंग पिनेट स्ट्रक्चर में प्रोड्यूस होते हैं, जिसको कि हम क्या बोलते हैं, स्पोरोफिल बोलते हैं। और दरअसल ये जो एंथर्स हैं साइटोनिया के केस में जो एंथर्स हैं, ये स्ट्रक्चर एक्चुअल में कौन-कौन से Angiosperm के Stamens के साथ मैचेबल हैं। तो वो कौन-कौन से Angiosperm हैं? वो है हमारे पास रिसिनस, वो है हमारे पास हाइपेरिकम, और एक और Angiosperm है that is कैलोथेमनस। तो ये जो तीन Angiosperm यहाँ पर बताए जा रहे हैं, रिसिनस है, हाइपेरिकम है, कैलोथेमनस है, इन सब के साथ जो साइटोनिया है इसके एंथर्स क्या करते हैं, मैचिंग शो करते हैं। इसी तरह से जैसा कि आप ये डायग्राम देख रहे हैं, इस डायग्राम में आपको यहाँ पर नज़र आ रहे हैं पिनेटली अरेंज्ड क्यूप्यूल्स नज़र आ रहे हैं। अभी बात करेंगे कि क्यूप्यूल क्या होते हैं और ये किस स्ट्रक्चर की तरह मैचिंग शो करेंगे, मतलब कि ये कार्पल्स की तरह मैचिंग शो करते हैं। और बी वाले डायग्राम में आपको ब्रांच्ड Stamens की स्ट्रक्चर जो है वो यहाँ पे नज़र आ रही है। तो भाई अभी तक हमने सिर्फ यही बात, यही पॉइंट यहाँ पर पढ़ा है कि जो भी साइटोनिया में ब्रांच्ड स्टेमन थे वो दरअसल रेसिनस, हाइपेरिकम और कैलोथेमनस, आर सी एच आप याद रख लेना, इनके Stamens की तरह क्या करते हैं, मैचिंग शो करते हैं।
अब जो हमारे पास थॉमस है, इसने ये बताया था, मतलब कि साइटोनिया को लेकर ये बताया था कि Angiosperm किस तरह से एक्चुअल में अराइज हुए हैं। तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो भी हमारे पास कार्पल वॉल ऑफ Angiosperm है वो कौन रिप्रेजेंट करता है, वो रिप्रेजेंट करते हैं किप्यूल। मैंने अभी आपको बताया कि किप्यूल किसकी तरह है, कार्पल की तरह। And that the possible origin of stigma should be considered in the light of ancient form. मतलब आप इस लाइन से सिर्फ इतना समझो कि जो हमारे पास Angiosperm में कार्पल वॉल है वो किप्यूल की तरह, साइटोनिया के किप्यूल की तरह मैचिंग शो करती है। इसी तरह से जो हमारे साइटोनियल होते हैं वो क्या करते हैं, वो एफिनिटी शो करते हैं, मतलब सिमिलरिटी शो करते हैं टेरिडोस्पर्म्स के साथ, जो कि अब हम क्या बोलते हैं टेरिडोस्पर्म्स को, जो कि मेसोजोइक रेमिनेंट्स हैं इस ग्रुप के। इसके अलावा और क्या-क्या बातें हैं जो नोट करने वाली हैं, जो भी हमारे पास एंसेस्टर हैं Angiosperm के, उसमें क्या होना चाहिए, उसमें open megasporophyll with exposed ovule जो है वो प्रेजेंट होना चाहिए, which is evident from morphological studies on the nature of the carpel. मतलब कि कार्पल में ये, अ, अगर हम किसी स्ट्रक्चर को किसी Angiosperm के साथ मैचिंग कर रहे हैं तो उसके कार्पल कैसे होने चाहिए, ओपन मेगास्पोरोफिल होने चाहिए और ओव्यूल एक्सपोज्ड होना चाहिए। तो जैसा कि यहाँ पर क्या देखा जाता है कि this is the ovary like pouches of the Caytonia, कि Caytonia के केस में जो भी क्यूप्यूल्स हैं they are ovary like structure and they can not be taken for runner of the Angiosperm carpel. और उसमें Angiosperm carpel की तरह एग्जैक्ट फीचर जो है वो नहीं पाए जाते हैं। Caytonia में या साइटोनिया में Angiosperm की तरह नो डाउट कार्पल की तरह स्ट्रक्चर है क्यूप्यूल, लेकिन उसी की तरह एग्जैक्ट Angiosperm की कार्पल जो है वो Caytonia में नहीं पाई जाती। यहाँ पे क्या आ गया, डिफरेंस जो है वो देखने को मिल रहा है। अब इसके बाद हमारे पास आए स्टेबिन्स। स्टेबिन ने भी 1974 में क्या किया था कि Caytonialean theory को, अ, सपोर्ट किया हुआ है। वो इस थ्योरी को क्या करते हैं, सपोर्ट करते हैं। और वो क्या बताते हैं, कैसे सपोर्ट करते हैं, क्योंकि उन्होंने देखा था कि जो भी हमारे पास Angiosperm का ओव्यूल है और साइटोनिया है, इन दोनों में क्या पाई जाती है, होमोलॉगी, एक जैसी स्ट्रक्चर्स जो हैं वो देखने को नज़र आएँगी। अब इन्होंने दो प्रॉब्लम्स को यहाँ पर डिस्कस किया हुआ है। अब वो दो प्रॉब्लम्स क्या बताई हुई हैं कि ठीक है, हम कार्पल Angiosperm की कार्पल को क्यूप्यूल ऑफ साइटोनिया के साथ मैचिंग कर रहे हैं, लेकिन वो दो प्रॉब्लम्स को यहाँ पर मेंशन कर रहा है। क्या मेंशन कर रहा है कि ओव्यूल कैसा होगा, एनाट्रोपस की ऑर्थोट्रोपस। अब ये वहाँ पर कंफ्यूज है स्टेबिन कि why should the primitive orientation of Angiosperm ovule be anatropous rather than orthotropous, कि वो ओव्यूल एनाट्रोपस क्यों था।
जैसा कि जितने भी सीड प्लांट्स होते हैं उसमें ये फीचर है कि उनका ओव्यूल कैसा है, एनाट्रोपस। मतलब सिंपल सी भाषा में समझो कि वो यहाँ पर रुका हुआ है, स्टेबिन बोल रहा है कि क्या वो जो Angiosperm या जो क्यूप्यूल है उनका जो ओव्यूल है क्या वो एनाट्रोपस है कि ऑर्थोट्रोपस है। और सेकंड पॉइंट क्या है इसका कि अब वो इंटेगुमेंट्स की स्टडी कर रहा है कि क्या वो जो इंटेगुमेंट्स होगा, जैसे कि जिम्नोस्पर्म में तो सिर्फ एक इंटेगुमेंट होता है, तो Angiosperm में इंटेगुमेंट कितने हैं। तो एक तो वो एनाट्रोपस ऑर्थोट्रोपस ओव्यूल के बारे में प-, जानना चाहता है और दूसरा ये देखना चाहता है कि ओव्यूल जो था वो यूनिटेगमिक था या कि बाईटेगमिक था। तो ये दो प्रॉब्लम्स के साथ स्टेबिन जो है वो यहाँ पर क्वेश्चन कर रहा है। इसी तरह से लेटर ऑन हमारे पास गुसेन एंड स्टेबिन्स आए थे। अब गुसेन और स्टेबिन्स ने क्या सजेस्ट किया है कि जो भी ओव्यूल है that is homologous not to the unitegmic orthotropous ovule of other seed plants but to a cupule of more advanced pteridosperms. मतलब यहाँ पर वो एक्चुअल में टेरिडोस्पर्म के क्यूप्यूल को समझाने की कोशिश कर रहे हैं और वो ये बता रहे हैं कि इस तरह का स्ट्रक्चर जो है वो कॉरिस्टोस्पर्मेसी और साइटोनिएसी में पाया जाता है। Position of these cupule relative to their stalk was strikingly similar to that of the anatropous ovule. मतलब कि अब उनको समझ आ गया कि जो ओव्यूल और उस क्यूप्यूल के बीच में जो रिलेशनशिप है वो कैसा है, एनाट्रोपस ओव्यूल है, being a well developed funicle. Second point क्या है, in Caytonia the cupule were multi ovulate and dehiscent. अब साइटोनिया के केस में जो क्यूप्यूल है वो मल्टी ओव्यूलेट और डहीसेंट होता है, लेकिन जो कॉरिस्टोस्पर्मेसी है इनके जो ओव्यूल है वो यूनी ओव्यूलेट होते हैं और साथ में इनडेहिसेंट होते हैं। यहाँ पर क्या पाया जा रहा है, डिफरेंस पाया जा रहा है कि किस तरह से साइटोनिया के क्यूप्यूल और क्रिस्टोस्पर्मेसी के ओव्यूल में डिफरेंस जो है वो पाया जा रहा है। अब नेक्स्ट पॉइंट, जैसे कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं, ये आपको क्यूप्यूल ऑफ Caytonia और साइटोनिया जो है वो नज़र आ रहा है। क्यूप्यूल का स्ट्रक्चर जो है वो आपको यहाँ पर देखने को नज़र आ रहा है, किसका, Caytonia और साइटोनिया का, जो भी आप इसको प्रोनाउंस करना चाहते हैं। अब हम देखेंगे कि क्या फीचर्स मैचेबल हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। So if one regard the cupule of this family as homologous with angiosperm ovule, अगर हम ये देखते हैं कि जो क्यूप्यूल है वो होमोलोगस स्ट्रक्चर है Angiosperm ओव्यूल के साथ, then the outer integument of the latter become homologous with the cupule wall. तो इसका मतलब कि Angiosperm में जो क्यूप्यूल है वो क्यूप्यूल वॉल के तरह है और जो इनर इंटेगुमेंट है that is with the single integument of the Caytonia.
Ovule as well as with the ovule of the other gymnosperm. और बाकी के जिम्नोस्पर्म में भी उसी तरह का स्ट्रक्चर जो है वो नज़र आता है। Within the cupule और anatropous outer integument the ovule of angiosperm has orthotropous arrangement. अब Angiosperm में जो ओव्यूल पाया जाता है उसमें जो अरेंजमेंट है वो कैसा है, ऑर्थोट्रोपस है, जबकि जो क्यूप्यूल है वो कैसा है, एनाट्रोपस है। ध्यान रखें क्यूप्यूल एनाट्रोपस है, लेकिन Angiosperm में पाया जाने वाला जो ओव्यूल है वो कैसा है, वो है हमारे पास ऑर्थोट्रोपस। अब सिचुएशन और क्या डिफरेंस आ रहा है, डिफरेंस ये आ रहा है कि अब हम साइटोनिया के क्यूप्यूल की पोजीशन देखेंगे तो इसकी पोजीशन कैसी है, टर्मिनल है। लेकिन अगर Angiosperm के साथ इसको मैचेबल किया जाए तो Angiosperm में जो ओव्यूल की पोजीशन है वो कैसी आती है, लेटरल आती है। Stebbin argue that this situation can be, अब स्टेबिन बोलता है कि अगर आप इस सिचुएशन को समझना चाहते हो तो आपको एक और फॉसिल जो है उसको स्टडी करना पड़ेगा, जैसे जो है लिगगेटोनिया, लिगेटोनिया जो कि आपको पर्मियन स्ट्रेटा साउथ अफ्रीका में पाया जाता है, और ये किसके साथ पाया गया था, with the leaves of Glossopteris type. So it was suggested that branch cupule bearing rachis become adnate to the subtending bracket. Carpel is thus regarded as the compound structure analogous to ovule bearing cone scale of the conifers. तो यहाँ पे ये बताने की कोशिश की जा रही है इस थ्योरी में कि जो भी carpel है प्लस जो क्यूप्यूल है वो कितनी हद तक मैचिंग शो करते हैं और कितने परसेंट उसमें डिसिमिलरिटीज डिफरेंसेस जो हैं वो पाए जा रहे हैं। तो आप यहाँ पर इस डायग्राम में देख रहे हैं कि आपको फर्टाइल ब्रांच नज़र आ रही है और जो हमारे पास फॉसिल है वो है हमारे पास लिगेटोनिया। तो लिगेटोनिया में आपको नज़र आ रहा है फर्टाइल ब्रांच नज़र आ रही है। इसी तरह से जो हमारे पास लिगेटोनिया है इसमें एलिप्टिकल स्पोरोफिल है और जो डेहिसेंट कप्यूल्स हैं वो दोनों साइड के होते हैं प्रेजेंट। इस तरह से हम क्या बता सकते हैं कि जो भी हमारे Angiosperm के एंसेस्टर थे वो कौन थे, एडवांस्ड टेरिडोस्पर्म्स हैं। कौन है एंसेस्टर? इस थ्योरी के अकॉर्डिंग एंसेस्टर हैं एडवांस्ड, एडवांस्ड टेरिडोस्पर्म्स। तो एडवांस्ड टेरिडोस्पर्म्स जो हैं वो इनके एंसेस्टर हैं जो कि ग्लोसोप्टेरिडियन Caytonialean अलायंस को फॉलो करते हैं, उससे बिलोंग करते हैं। और ये कब, अ, फ्लरिश हुए थे? During the Permian, Triassic and Jurassic period. तो भाई इस पूरे, अ, स्टोरी में, इस पूरी थ्योरी में ये बताने की कोशिश की गई है कि किस तरह से हमारे जो साइटोनिया के मेंबर्स हैं और जो Angiosperm हैं उसमें पहले तो बताया कि उनके Stamens में, एंथर्स में क्या सिमिलरिटी पाई जाती है और वो किस तरह से रिसिनस, हाइपेरिकम और कैलोथेमनस के साथ सिमिलरिटी शो करते हैं।
उसके बाद ये बताया गया कि किस तरह से साइटोनिया जो है वो टेरिडोस्पर्म के साथ एफिनिटी शो करते हैं। फिर हमारे पास स्टेबिन आया जिसको दो क्वेश्चन थे कि ovule या क्यूप्यूल जो है वो एनाट्रॉफस है कि ऑर्थोट्रॉफस है और क्या वो यूनिटेगमिक बाईटेगमिक है। और फाइनली इस तरह से हम मैचिंग करते हुए फाइनली कहाँ पर पहुँचे कि किस तरह से जो हमारे पास लेगेटोनिया है उसके साथ भी ये सिमिलरिटी शो करते हैं। और फाइनली यहाँ तक हम बात कर रहे हैं कि जो भी हमारे पास Angiosperm है उनके जो पॉसिबल एंसेस्टर हैं वो कौन हो सकते हैं भाई? वो पॉसिबल एंसेस्टर हैं हमारे एडवांस्ड टेरिडोस्पर्म्स जो कि ग्लोसोप्टेरिडियन Caytonialean एफिनिटी को शो करेंगे और ये फ्लरिश हुए थे पर्मियन, ट्रायसिक और जुरासिक के टाइम पीरियड पर। होपफुली आपको ये थ्योरी समझ आई होगी। So thank you so much. और जो भी आपको पीडीएफ है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और जिस बुक का रेफरेंस मैंने यहाँ पे लिया है वो बुक भी आपको मेंशन की गई है, that is taxonomy of angiosperm by V N Naik. So thank you so much for watching this lecture. Thanks a lot.